Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो डियर स्टूडेंट्स, जॉब फेयर से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी के लिए है। ये job fair polytechnic diploma students के लिए है, आईटीआई स्टूडेंट्स के लिए है, high school, intermediate, graduates, post graduates और इसके अलावा जो कंप्यूटर के जो कोर्स स्टूडेंट्स करते हैं जैसे ओ लेवल, ए लेवल, उनके लिए भी है। तो ये सभी के लिए जॉब फेयर है। ये जो जॉब फेयर का आयोजन है वो NIELIT, आप सभी जानते हैं, ट्रिपल सी वगैरह का कोर्स जिन्होंने किया होगा, ए लेवल, ओ लेवल किया होगा, तो सभी आप परिचित होंगे। इसका फुल फॉर्म है राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिकी एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान गोरखपुर। और दो एक और जो भारत सरकार का एक अंतर्गत आने वाला नेशनल करियर सर्विस, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार, दोनों संयुक्त रूप से इसका आयोजन कर रहे हैं। तो इस रोजगार मेले की खास बात यह है कि इसमें 400 से अधिक जॉब रहेंगी और 20 से ज़्यादा कंपनियां प्रतिभाग कर रही हैं। इसका आयोजन होने जा रहा है 22 दिसंबर 2023 को 10 बजे से आपको शाम को 4:30 बजे तक ये चलेगा। तो जैसा कि मैंने आपसे बताया कि इसमें जो जो क्वालिफिकेशन क्या है, मतलब सबके लिए हाई स्कूल से लेकर के पोस्ट ग्रेजुएशन तक आपने कोई भी कोर्स किया है या आपने कोई भी ए लेवल, ओ लेवल का इस तरीके का कोई कोर्स किया है, आईटीआई है, डिग्री है, डिप्लोमा है, टेन प्लस टू है, कुछ भी आपने किया है, आप इसमें जा सकते हैं। आपको इसमें रोजगार का अवसर प्राप्त होगा। वहाँ पर जाते समय आपको डॉक्यूमेंट्स ये ध्यान रखना है कि आधार, वोटर आईडी या ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह, पहचान प्रमाण पत्र ले जाइए। इसमें आपको N C S I D registration होना चाहिए, अभी मैं दिखाऊंगा गूगल फॉर्म में, उसमें आप आसानी से कर सकते हैं। भारत सरकार का ही ये उपक्रम है, ऊपर मैंने आपको दिखाया था, विभाग है, इसमें आपको पोर्टल में रजिस्ट्रेशन करना चाहिए और आपके लिए आगे काम भी आएगा। और इसमें आपको फॉर्मल ड्रेस में जाना है और रिज्यूमे की पाँच कॉपी कम से कम लेके जाना है, पासपोर्ट साइज रख लेना है, काफ़ी सारी ज़रूरत के हिसाब से वहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। और जो मार्कशीट हैं, सर्टिफिकेट्स हैं, उन सबके भी कई सारे सेट बना करके रख लीजिए, जो कि एक नॉर्मल आपको बताया जाता है कि कहीं भी आप जाइए तो ये सब जरूर करिए। कहाँ पर है ये आपको मैं बता देता हूँ, N I E L I T Gorakhpur, ये triple M U two U T यानी मदन मोहन मालवीय जो यूनिवर्सिटी है उसके ही कैंपस में है ये। और ये देखिए N I L I T Gorakhpur, ये देवरिया रोड में है गोरखपुर में। तो यहाँ पर आप सभी जा सकते हैं अगर गोरखपुर गए होंगे, ट्रिपल एम बहुत फेमस संस्थान है, आप वहाँ आराम आराम से पहुँच सकते हैं। एक आपको इसमें गूगल फॉर्म भरना रहेगा रजिस्ट्रेशन के लिए, वो मैं आपको दिखा देता हूं और उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूं, तो आप उसमें समय से रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। इसके अलावा ये जो नंबर आपको दी है ये व्हाट्सअप नंबर है, आप कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप भी कर सकते हैं, इनके ग्रुप में ज्वाइन भी कर सकते हैं। बस एक सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि रजिस्ट्रेशन की जो अंतिम तिथि वो 20 दिसंबर है, यानी आज ही लास्ट डेट है, तो आपको आज शाम तक जरूर इसमें रजिस्ट्रेशन कर लेना है। अपने दोस्तों को भी बता देना है, जो भी जान परिचित का है, जिनको जॉब की आवश्यकता है, क्वालिफिकेशन कुछ ना कुछ हाई स्कूल या उससे ऊपर होगी ही होगी, तो वो सभी जरूर जाएँ। पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के स्टूडेंट जरूर जाएँ, आईटीआई वाले जाएँ, बीटेक वाले जाएँ, यूजी पीजी वाले, सभी इसमें स्टूडेंट्स को जाना चाहिए जॉब के लिए, जिनको भी जॉब की आवश्यकता है।
तो इसमें जॉब प्रोफाइल CSIT के लिए बहुत अच्छा स्कोप दिख रहा है। Analyst, customer support, service sector, marketing, management, security services, teaching, administrative, finance, data entry, multitasking services etcetera, कई तरीके की इसमें जॉब प्रोफाइल है जो इसमें और एटसेट्रा लिखा है, मतलब बहुत सारी हो सकती हैं, कंपनियां 20 से अधिक हैं, तो इसमें जॉब का अवसर जरूर प्राप्त होगा। अब मैं जल्दी से गूगल फॉर्म दिखा देता हूं और उसमें एनसीएस जो इसमें एक दिया है ना कि रजिस्ट्रेशन एनसीएस आईडी होना चाहिए, वो कैसे कराते हैं, वो पोर्टल भी मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपको रजिस्ट्रेशन में कोई समस्या ना हो। तो ये स्टूडेंट्स आप जैसे ही क्लिक करेंगे लिंक में तो इस तरीके से गूगल फॉर्म खुल करके आ जाएगा। MCC NIELIT Gorakhpur job fair registration, सब इसमें देखिए वही चीज़ लिखी हुई है कि 20 से ज़्यादा कंपनी आ रही है, 400 से ज़्यादा वैकेंसी हैं, 22 दिसंबर को होना है। और यहाँ पर जो NIELIT की ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ क्लिक करके आप देख सकते हैं। इनका व्हाट्सअप ग्रुप भी आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। ज्वाइन व्हाट्सअप ग्रुप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपको व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन हो जाएगा। ये नंबर भी आपके सामने दिख जाएंगे, इन नंबर्स पर आप बात कर सकते हैं अगर मन में कोई शंका है। इस तरीके से आगे बढ़ेंगे, ईमेल एड्रेस पूरा सही सही लिखिए, नेम जेंडर चूज कर लीजिए, यहाँ से कैटेगरी चूज कर लीजिए, डेट ऑफ बर्थ यहाँ भर दीजिए, father's name, mother's name, contact number सही सही दीजिए, अपना व्हाट्सअप नंबर सही सही दीजिए, करस्पॉन्ड एड्रेस मतलब जहाँ पर पत्राचार किया जा सके, पिन कोड सहित पूरा एड्रेस लिखिए, पोस्टल पिन कोड बिल्कुल पिन कोड सही सही भरिए जहां से आपके घर में डाक आती हो, पोस्ट पहुंचती हो। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, यदि आप डिप्लोमा पास आउट कर लिए हैं तभी डिप्लोमा लिखिए, यदि आईटीआई कर लिया हो तब, यदि आप अध्ययनरत हो तो उसको हाईएस्ट क्वालिफिकेशन मत लिखिए जब तक कि आप उत्तीर्ण ना हो गए हों। जैसे अगर डिप्लोमा कर रहे हो लेकिन आप इंटर पास हो तो इंटर के आधार पर आप दे सकते हैं, इंटरमीडिएट इसमें आप भर सकते हैं। अगर डिप्लोमा पास कर लिया हो तो फिर डिप्लोमा आप इसमें क्वालिफिकेशन हाईएस्ट दिखा सकते हैं, या बीटेक या पीजी यूजी जो भी है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन स्टेटस में कंप्लीटेड परसुइंग, तो इसमें आप देखिए डिप्लोमा भर सकते हैं जो परसुइंग है, लास्ट सेमेस्टर में है या अभी कर रहे हैं, तो ये देखिए ऑप्शन इन्होंने दे दिया, तो आप, आप यहाँ डिप्लोमा लिख करके परसुइंग दिखा सकते हैं। यदि कंप्लीट हो गया है तो आप कंप्लीटेड में दिखा सकते हैं। दोनों ऑप्शन दे दिए इन्होंने। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन लिख के यदि आप अंतिम सेमेस्टर या अंतिम ईयर में है तो वो लिख करके आप परसुइंग लिख दीजिए। परसुइंग मतलब अभी अध्ययनरत हैं, कंप्लीटेड मतलब कंप्लीट हो गया है। Year of passing highest qualification, जब आप पास, यदि परसुइंग है तो आप 2024 में पास हो सकता है हो, और यदि आप अभी पास आउट हो चुके हैं तो जिस ईयर में पास आउट हुए हैं उसको भर दीजिए। परसेंटेज सही सही लिख दीजिए, नेम ऑफ कॉलेज पूरा लिखिए, course done at NIELIT, यदि NIELIT से आपने ओ लेवल ए लेवल कुछ भी आपने किया है, internship, summer training, short term course तो भर दीजिए। यदि आपने नहीं किया है तो no course from NIELIT ये करके आप कर सकते हैं। लेकिन आपने यदि किया हो ट्रिपल सी वगैरह, ऑनलाइन कोई कोर्स किया हो, NSQF course किया हो, other course from NIELIT, ऊपर ओ लेवल ए लेवल के अलावा कोई और कोर्स किया हो तो वो आप इसमें लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। जैसे ट्रिपल सी वगैरह कभी करवाते हैं।
यहाँ पर ये एनसीएस आईडी जो बात कर रहे थे, ये एनसीएस पोर्टल है। जैसे ही इसमें क्लिक करेंगे तो एक पोर्टल आपके सामने खुल जाएगा। देखिए ये खुल गया, ये देखिए national career service ministry of labour and employment, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टल है। तो इसमें देखिए रजिस्ट्रेशन का बिल्कुल ये है, new user oblique sign up यहाँ पे। तो यहाँ पे new user oblique sign up में करके अपना अकाउंट बना लीजिए, रजिस्ट्रेशन क्रिएट कर लीजिए। और यहाँ पे कोई हेल्प की जरूरत हो तो यहाँ पे हेल्प वीडियो भी दिए हैं। कहूँ आप जो हो तो जॉब सीकर के रूप में अपना रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो जॉब सीकर पर क्लिक करेंगे तो वीडियो आ जाएगा, उसको अच्छे से देख लीजिए और पूरा अच्छे से रजिस्ट्रेशन करके फिर वहाँ पर नंबर की ज़रूरत पड़ेगी आपको, तो वहाँ पर आप क्या करिए भर दीजिए। उसके बाद सबसे लास्ट में आपको अपना रिज्यूमे लगाना है, ऐड फाइल यहाँ कर दीजिए। आपको content passport size photograph, all academic detail, degree certificate, personal detail, address, hobby सब इसमें होना चाहिए पूरा का पूरा। वो आपको यहाँ पर रिज्यूमे अपना लगा देना है फोटोग्राफ सहित, और उसको फिर क्या करना है, फॉर्म को सबमिट कर देना है। एक कॉपी आपने जो भेजा है आपके मेल पर भी आ जाएगी, जो रजिस्ट्रे ईमेल आईडी आप देंगे, रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, उस पर पहुंच जाएगा, तो आगे फ्यूचर के लिए काम आएगा। तो अपने दोस्तों को, परिचितों को जरूर बता दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा, विशेष तौर से जो गोरखपुर या उसके आसपास रहने वाले स्टूडेंट्स हैं वो इसमें ज़रूर जाएं। जो बहुत दूर हैं, ठंड की वजह से नहीं जा रहे हैं, कोई बात नहीं है, लेकिन ये जो कम से कम आसपास के स्टूडेंट्स हैं वो ज़रूर पहुँचें, प्रतिभाग करें, कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा, देखें कैसी कौन सी कंपनी आ रही हैं, तो वहाँ पर एक्सपीरियंस ज़रूर मिलेगा और जॉब भी पाने का अवसर आपको ज़रूर हो प्राप्त होगा। और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को बताइए, क्वालिफिकेशन आपसे बताई दिया कि कुछ भी हो सभी के लिए अवसर है। तो इसी के साथ मैं आज के इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। आप सभी को मेरी शुभकामनाएं हैं। Thank you very much.